Yes students, a very good morning to all of you. तो बेटा हिंदी की क्लास में हम कर रहे हैं पार्ट नंबर बारह, जिसका नाम है बस के नीचे बाघ। तो ये चैप्टर हमने अच्छे से रीड कर लिया था, इसकी स्टोरी भी हमने समझ ली थी, मैंने आपको सारी डिक्टेट करके बताई थी। देन आफ्टर दैट उसके बाद हमने उसके कठिन शब्द भी कर लिए थे, ठीक है। ये एक पेज नंबर सेवेंटी थ्री पे एक एक्टिविटी दी गई थी, ये भी हमने कंप्लीट कर ली थी। उसके बाद आज हम करने जा रहे हैं इसी पेज को, पेज नंबर सेवेंटी थ्री है आपकी बुक के ऊपर। इसमें टॉप के ऊपर बिल्कुल जो क्वेश्चंस दिए गए हैं जिसका हेडिंग है ऐसा क्यों, तो हमने बताना है इन सब क्वेश्चंस के रीज़न बताने हैं, हमने कारण बताना है कि ऐसा क्यों है, ठीक है। और स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो क्वेश्चन आंसर्स हैं ये आप ओरल ही लर्न करेंगे, इसे लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये आपके एग्ज़ाम में आपको ओरल ही पूछे जाएंगे। जब आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा तो जैसे मैं आपका ओरल टेस्ट लेती हूँ तो उसी में ये आपको सुनाने होंगे, ठीक है। इससे इन क्वेश्चन से ये पता चलता है कि आपको चैप्टर के बारे में, पाठ के बारे में कितनी नॉलेज है, ओके। तो आप एक काम कर सकते हैं कि आपके पेरेंट्स इनके आंसर्स जो हैं, जो कि मैंने नोट डाउन कर रखे हैं आपके लिए, ये आपको नोट डाउन करके दे सकते हैं आपकी नोटबुक में। लेकिन जो बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, उन्होंने सिर्फ ये काम याद ही करना है, लर्न करना है ओनली, इसे नोटबुक में लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको आंसर्स चाहिए नेक्स्ट टाइम इन फ्यूचर पढ़ने के लिए, तो आप इसे अपने पेरेंट्स से ऐसे नोट डाउन करवा के रख सकते हैं, आपको खुद लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है बच्चे। So let us start with our first question. मैंने यहाँ पे क्वेश्चंस और आंसर दोनों ही नोट डाउन कर लिए हैं क्योंकि बुक में देखने में बार बार इधर इधर ऐसे करके प्रॉब्लम होती है। So let us start with our first question में क्या बोल रहे हैं ये हमारा क्वेश्चन पेज नंबर सेवेंटी थ्री के ऊपर दिया गया है। बस के नीचे पहुंचकर छोटे बाघ को अच्छा क्यों नहीं लगा? तो जैसे कि हमने पाठ में पढ़ा था कि जो बस बाघ का बच्चा है वो बस से उतर के बस के नीचे जो पहिया होता है, टायर होता है, उस उसके पास जाके छुप जाता है। लेकिन जब वो वहाँ जाके बैठ जाता है तो उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता वहाँ पे, तो वो दोबारा से कहाँ आ जाता है, बस के अंदर आ जाता है। तो उसे अच्छा क्यों नहीं लगा? क्योंकि वहाँ देखने के लिए कुछ नहीं था। तो आप सभी को पता है कि जब हम किसी गाड़ी या बस के नीचे देखते हैं तो वहाँ पे कुछ भी नहीं होता। वहाँ पे क्या होता है, तरह तरह की टायर्स होते हैं, मशीन्स होती हैं, इंजन दिखाई देता है और थोड़ी सी वायर्स होती हैं, लेकिन और कुछ भी वहाँ देखने लायक नहीं होता। तो बाघ को वहाँ पे अच्छा इसीलिए नहीं लगा क्योंकि वहाँ देखने के लिए कुछ नहीं था, ठीक है।
ये था हमारा फ़र्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, क्या तुमने कभी किसी बस या जीप से नीचे झाँक कर देखा है? तुम्हें वहाँ क्या दिखाई दिया? तो वो पूछ रहे हैं कि क्या आपने कभी किसी बस या फिर किसी जीप के नीचे देखा है? अगर आपने देखा है तो वहाँ पे आपको क्या दिखाई देता है? आप अपने घर के पास कोई गाड़ी या घर की गाड़ी या किसी के भी नीचे अगर बच्चे देखेंगे तो वहाँ से हमें क्या दिखता है? सिर्फ इंजन का हिस्सा दिखाई देता है। तो इसका आंसर है हाँ कि मैंने देखा है और वहाँ से मुझे क्या दिखाई दिया? वहाँ से इंजन का हिस्सा दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बस के अगले हिस्से से घर घर की आवाज़ क्यों आ रही थी? तो जैसे कि हमें पता है जब हम कोई ट्रक या बस को स्टार्ट देखते हैं तो उसमें से कैसी आवाज़ आती है? घर घर की आवाज़ आती है और किसी में कम आती है, किसी में ज़्यादा आती है। तो जब बाघ ने देखा कि अगले हिस्से से घर घर की आवाज़ आ रही है तो क्यों आ रही थी वो? क्योंकि वहाँ बस का इंजन था। तो जो बस का अगला हिस्सा होता है, आगे वाला जहाँ पे ड्राइवर होता है, वहाँ पे क्या होता है? बस का इंजन होता है और वह किसी कारण ख़राब हो गया था। तो बस रुकी हुई थी क्योंकि जो इसका इंजन था वो ख़राब हो चुका था, उसमें कोई ख़राबी आ चुकी थी और इसीलिए उसकी आवाज़ जो थी वो बहुत ज़्यादा आ रही थी घर घर की। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बस में ज़्यादातर लोग दाईं तरफ क्यों बैठे थे? तो राइट हैंड साइड पे क्यों बैठे हुए थे सभी लोग? क्योंकि एक तो बच्चे वहाँ पे ज़्यादा सीट्स थी, हम बस में देखते हैं कि जो आगे वाला हिस्सा होता है वहाँ पे कम सीटें होती हैं और जो पीछे वाला हिस्सा होता है बस का उसमें सारी सीटिंग अरेंजमेंट होता है। लेकिन जो लोग बस में थे, आधी सीटें दाईं ओर होती हैं, आधी सीटें बाईं ओर होती हैं, यानी कि लेफ़्ट साइड और राइट साइड में। तो ज़्यादातर जो लोग थे वो दाईं तरफ यानी कि राइट साइड पे बैठे थे। क्यों बैठे थे? क्योंकि वो क्या कर रहे थे, उस साइड से जंगल जो था वो साफ दिखाई देता था और वह जंगल के अंदर विंडो से देखना चाहते थे। तो वह जंगल के अंदर देखना चाहते थे, इसीलिए ज़्यादातर लोग जो थे वो दाईं तरफ बैठे थे। लास्ट क्वेश्चन, बस में इतने सारे लोग बैठे थे पर बाघ का ध्यान कहाँ गया? जो दो छोटी छोटी लड़कियाँ थीं उन पर गया। क्यों? देखो अब हमने क्या पढ़ा इस पाठ में कि जो बाघ था उसका नाम क्या था? वो था छोटा बाघ। छोटा बाघ का मतलब क्या था? वो बाघ का बच्चा था, छोटा था, अभी वो बड़ा बाघ नहीं बना था। जैसे हम मैंने पढ़ा था, पढ़ाया था आपको कि बाघ के बच्चे को हम बोलते हैं शावक, है ना। तो वो अभी छोटा था, जब उसने अपने जैसे छोटे छोटे बच्चे देखे, बच्चियाँ देखी, लड़कियाँ बैठी हुई, तो उसे वो अपनी उम्र की लगी, अपने आ, कह लो कि उसके उसे लगा कि ये मेरे जैसी हैं, ये अभी छोटी हैं, तो ये मेरी तरह ही हैं, तो इसीलिए वह उसे ध्यान से देख रहा था। ओके, इसी पेज के नेक्स्ट क्वेश्चन जो है तो क्या होता, हेडिंग है कि अगर ऐसा होता तो क्या होता। इसको भी मैंने पेज पे नोट डाउन करके आपके लिए सॉल्व किया है। देखो बेटा क्या है, अगर बाघ बस की छत पर चढ़ जाता, अगर बाघ कहाँ पर था, बाघ बस के अंदर था, ठीक है, फिर वो नीचे जाके छुप गया, लेकिन अगर वो बस की छत के ऊपर चढ़ जाता तो उसे दुनिया कैसी दिखाई देती, तो ऊपर से कैसा दिखाई देता। आपने टीवी में या कई बार असली में भी देखा होगा कि कुछ लोग बस की छत पे बैठ के जाते हैं। तो जब हम छत के ऊपर बैठ जाते हैं तो हमें सारी चीज़ें, जो भी बाहर की चीज़ें होती हैं आसपास की, पेड़ होते हैं, पानी होता है, नदियाँ होती हैं, आज जो लोग आ जा रहे हैं सड़क पे वो भी होते हैं, तो हमें सब कुछ साफ साफ दिखाई देता है। तो इसका आंसर है कि उसे सब कुछ बहुत अच्छा और साफ दिखाई देता। उसे लगता कि वह सबसे ऊंचा है, और बस की छत कितनी ऊपर होती है ना, तो उसे लगे लगना था ऐसा कि मैं सबसे ऊंचा हूँ, सबसे बड़ा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आसपास के लोग क्या करते? तो अगर बाघ बस की छत पर चढ़ जाता तो लोग क्या करते? वह बस के अंदर बैठ जाते और दरवाज़ा अंदर से बंद कर लेते। तो या तो वो बस के अंदर जाते और फटाफट से बस की सारी खिड़कियां दरवाजे बंद कर लेते, और जो लोग वहाँ बाहर थे कुछ लोग वहाँ से भाग जाते। तो जो बाकी के लोग थे वो जो बस के अंदर चढ़ नहीं पाए या फिर वो घबरा गए तो वो वहाँ से भाग जाते। ओके क्लास, सो ये था हमारा आज का पेज नंबर 73। इसकी जो ये नीचे एक्टिविटी है, दुबकना, कांपना, लड़खड़ाना, ये आपने करके दिखाना था। तो आपने उस दिन इसकी वीडियोस बहुत अच्छे से सभी बच्चों ने मुझे सेंड की थी। Very good to all of you. तो ये पेज नंबर 73 के जो ये क्वेश्चन आंसर्स थे ये हमने कंप्लीट कर लिए हैं और ये एक्टिविटी भी खत्म हो चुकी है। तो page number 73 is over now and this is your today's work. Page number 73 के क्वेश्चन आंसर्स हैं, आपके पेरेंट्स इसे नोट डाउन करके आपको दे देंगे और आपने सिर्फ इन्हें लर्न ही करना है। So I request all the parents कि वो ये काम नोट डाउन करके बच्चों को दे दें और उन्हें याद करने में उनकी हेल्प करें। Okay class, so thank you class, have a nice day to all of you.